विधानसभा चुनाव पहले चरण के लिए दो उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किए। बुधवार को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। 30 अगस्त तक या उससे पहले नाम वापस लिए जा सकेंगे। जम्मू 27 अगस्त। जम्मू के सात जिलों के 24 विधानसभा क्षेत्रों में दो उम्मीदवारों ने अपने नामांकन पत्र दाखिल किए हैं, जहां 18 सितंबर को Jammu-Kashmir विधानसभा चुनाव के पहले चरण में मतदान होना है। 18 सितंबर 2024 को होने वाले विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने का मंगलवार को आखिरी दिन था। मुख्य निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय की ओर से जारी एक बयान में नामांकन दाखिल करने वाले उम्मीदवारों के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। अनंतनाग जिले में कुल बहत्तर उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। इसके बाद पुलवामा जिले में पचपन, डोडा जिले में इकतालीस, किश्तवाड़ जिले में बत्तीस, शोपियां जिले में अट्ठाईस, कुलगाम जिले में अट्ठाईस, जबकि रामबन जिले में 23 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। जम्मू संभाग में किश्तवाड़ जिले के तीन एसी के लिए 48 इंदरवाल एसी से कुल 13 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। उनचास किश्तवाड़ एसी से 11 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि 50 पदर नागसेनी एसी से 8 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। डोडा जिले के तीन एसी में इक्यावन भद्रवाह एसी से 16 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। बावन डोडा एसी से 16 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि तिरपन डोडा पश्चिम एसी से नौ उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। रामबन जिले के दो विधानसभा क्षेत्रों के लिए चौवन रामबन विधानसभा क्षेत्र से कुल तेरह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि पचपन बनिहाल विधानसभा क्षेत्र से दस उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। कश्मीर संभाग में पुलवामा जिले के चार विधानसभा क्षेत्रों के लिए बत्तीस पंपोर विधानसभा क्षेत्र से 16 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। तैतीस त्राल विधानसभा क्षेत्र से 13 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। चौंतीस पुलवामा विधानसभा क्षेत्र से 14 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि 35 राजपुरा विधानसभा क्षेत्र से 12 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। शोपियां जिले के 36 जैनपुरा विधानसभा क्षेत्र से कुल 15 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि सैंतीस शोपियां विधानसभा क्षेत्र से 13 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। कुलगाम जिले के तीन विधानसभा क्षेत्रों में अड़तीस डीएच पुरा विधानसभा क्षेत्र से छह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। उनतालीस कुलगाम विधानसभा क्षेत्र से 11 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि 40 देवसर विधानसभा क्षेत्र से 11 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। अनंतनाग जिले के सात विधानसभा क्षेत्रों के लिए इकतालीस डोरू विधानसभा क्षेत्र से कुल 12 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। बयालीस कोकरनाग विधानसभा क्षेत्र से 11 उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। तैतालीस अनंतनाग पश्चिम विधानसभा क्षेत्र से चौदह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। चवालीस अनंतनाग विधानसभा क्षेत्र से तेरह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। पैंतालीस श्री फगवारा बिजबेहरा विधानसभा क्षेत्र से तीन उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। छियालीस शांगस अनंतनाग पूर्व विधानसभा क्षेत्र से तेरह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है, जबकि सैंतालीस पहलगाम विधानसभा क्षेत्र से छह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया है। उल्लेखनीय है कि 18 सितंबर 2024 को होने वाले Jammu-Kashmir विधानसभा चुनाव के पहले चरण के दौरान तेईस दशमलव सत्ताईस लाख से अधिक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने के पात्र हैं, जिनमें ग्यारह दशमलव छिहत्तर लाख पुरुष मतदाता और ग्यारह दशमलव इक्यावन लाख महिला मतदाता और साठ और जेंडर मतदाता शामिल हैं। पाँच दशमलव छियासठ लाख युवा मतदाता भी मतदान के पात्र हैं। पहले चरण के लिए अधिसूचना 20 अगस्त 2024 को जारी की गई थी और पहले चरण के लिए नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथि 27 अगस्त 2024 दोपहर तीन बजे तक थी। 28 अगस्त 2024 को संबंधित रिटर्निंग अधिकारियों द्वारा नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी, जबकि उम्मीदवार 30 अगस्त 2024 तक दोपहर तीन बजे तक रिटर्निंग अधिकारी के कार्यालय में अपना नामांकन पत्र वापस ले सकते हैं। इसके बाद वैध रूप से नामांकित उम्मीदवार चुनावी मैदान में होंगे।